दही से आज हम एक बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी करने वाले हैं। ट्रस्ट मी, अगर आप इस रेमेडी को कर लेते हो ना तो आपकी स्किन इतनी ज़्यादा ग्लोइंग और निखरी हुई हो जाएगी कि आप खुद बिलीव नहीं कर पाओगे।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। भाई फेस्टिवल सीजन है, साथ ही साथ शादियों का भी टाइम चला हुआ है, तो त्योहारों और शादियों के इस सीज़न में हम चाहते हैं कि हमारी स्किन सबसे ज़्यादा ग्लोइंग और निखरी हुई सी नज़र आए। तो बस आज मैं आपके लिए वही नुस्खा लेकर के आई हूँ। इसमें हम इस्तेमाल करेंगे दही का। दही में कैल्शियम, प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाई जाती है। इसके अलावा भी पोषक तत्वों का भंडार है दही। लैक्टिक एसिड इसमें भरपूर मात्रा में होता है, जो कि आपकी रंगत को निखारने का काम करता है। साथ ही साथ फेस के ऊपर जो दाग धब्बे होते हैं, टैनिंग हो गई है, कालापन, जैसे कि अब सर्दियों का मौसम है, सर्दियों के मौसम में हम घंटों धूप में बैठे रहते हैं, नतीजा कि हमारी स्किन बिल्कुल काली काली सी पड़ जाती है। कुछ लोगों को सनबर्न की प्रॉब्लम हो जाती है। तो अगर इस तरह की कोई भी समस्या है ना, तो हर तरह की समस्या को ट्रीट करने के लिए दही बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि ये एक तो आपकी स्किन को ठंडक का एहसास भी दिलाएगी, हाइड्रेट करेगी स्किन को, जो कि बहुत ज़रूरी है सर्दियों के मौसम में भी। हम बहुत बार सर्दियों के मौसम में इस चीज़ को इग्नोर करते हैं, लेकिन आपको इग्नोर नहीं करना है। अगर आप भी चाहते हो अपनी खिली खिली सी सर्दियों के मौसम में भी एकदम टाइट यंग स्किन, तो आपको आज मैं बहुत ही बेहतरीन उपाय बताने वाली हूँ। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। तो इसके लिए जैसा मैंने आपको बताया कि दही का हम लोग इस्तेमाल करेंगे, और मैंने लिया है ये घर का फ्रेश दही। आपके पास जो भी अवेलेबल है आप ले सकते हैं। तो अब देखिए एक खाली बाउल लिया है मैंने, और इसमें हम देखिए एक चम्मच के करीब दही ऐड कर लेंगे। दही ऐड करने के बाद हम लेंगे लेमन। लेमन में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, सिट्रिक एसिड पाया जाता है जो कि फेस के दाग धब्बों को लाइट करता है। तो यहाँ पर देखिए कुछ बूंदें हम नींबू के रस की ऐड करेंगे इस तरह से, और फिर जल्दी से हम इसे मिक्स कर लेंगे। ये जो कॉम्बिनेशन है ये आपकी स्किन को टाइट करने का भी काम करता है। जैसे कि सर्दियों के मौसम में हमारी स्किन ऐसा लगता है जैसे लटकती हुई फील होती है हमें, क्योंकि शुष्क हवाएं चलती हैं तो बहुत ज़्यादा ड्राई भी हो जाती है हमारी स्किन। तो उस केस के लिए भी, और ये जो नुस्खा है ना, अगर आप बहुत, जैसे मैं आपके साथ ये फेशियल स्टेप्स यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ, इतना कुछ नहीं भी कर सके ना, सिर्फ इसी, इसी नुस्खे को जस्ट आपने ये दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन लेना है डेली, जब भी आपको वक्त लगता है। अगर सुबह मॉर्निंग में कर रहे हो तब भी पाँच दस मिनट के लिए लगाइए, मसाज कीजिए। अगर नाइट में वक्त लगता है तो आप उस टाइम पे कीजिए, लेकिन कीजिए ज़रूर। यही करने से, यही उपाय करने से आप देखोगे कि आपकी स्किन में कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है। तो क्या करना, दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और फिर देखिए इस तरह से आपने अपने चेहरे पे इससे मसाज करनी है। अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई जैसी है, बस एकदम मुरझाई हुई सी नज़र आती है, तो आप इसमें थोड़ा सा शहद भी ऐड कर सकते हो। टोटल ऑप्शन ऑप्शनल है। बाकी अगर आप इन दो चीज़ों को भी यूज़ करते हो, जैसा मैंने बता ही दिया, तब भी आप देखोगे अपनी स्किन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। रेगुलर आपको अपनी स्किन की केयर करते रहना चाहिए। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया है कि skin care बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इस तरह से आप बहुत ही बढ़िया तरह से इसे मसाज कर लीजिए, थोड़ी सी देर के लिए इसे लगा रहने दीजिए और फिर फिर हम बढ़ते हैं स्टेप नंबर टू की तरफ़। जब तक ये लगी हुई है, सूख रही है, तब तक हम बना लेते हैं स्क्रब। स्क्रब बनाने के लिए देखिए, सबसे पहले तो आपको ले लेना है दही। अगर आपके पास थोड़ा सा बच गया है तो भी दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, आप इसमें एक्स्ट्रा और एक चम्मच दही का ऐड कर लीजिए। सेकंड जो चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे जो कि, कि एक स्क्रब का काम करेगी वो है जी देखिए मैंने यहाँ पे ली है जो चाय पत्ती होती है ना जिससे हम चाय बनाते हैं, ये देखिए इस तरह की, ये मैंने वो वही वाली ली है। आप इसकी जगह पे कॉफ़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कॉफ़ी जब आप इसमें ऐड करोगे तो वो एकदम लिक्विड सी हो जाती है, तो आप थोड़ा एक्स्ट्रा शुगर इसमें डाल सकते हो या फिर आप ग्रीन टी का इस्तेमाल कर सकते हो, ओट्स का इस्तेमाल कर सकते हो। ये सारे ऑप्शन मैंने आपको बता दिए, जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल रहेगा वो वाली चीज़ आप इसमें ऐड कर सकते हो। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, बस जी, बहुत कुछ नहीं। जैसा मैंने आपको बताया है कि मैं बहुत ही सिंपल चीज़ों का इस्तेमाल करती हूँ, लेकिन इफ़ेक्टिव होती है, ऐसा नहीं है कि इफ़ेक्टिव नहीं होगी। तो दोनों चीज़ों को हम लेंगे और अच्छी तरह से इस तरह से फिर अपने चेहरे पे स्क्रब करेंगे इसकी मदद से। स्क्रब करने से चेहरे पे जितनी भी डेड स्किन होगी, नोज़ एरिया पे black head black head white head हो जाते हैं, वो भी आपके पूरी तरह से जो अभी आपकी डेड स्किन होगी ना वो एकदम गायब हो जाएगी और ब्लैक एंड वाइट हेड की प्रॉब्लम को भी ये सॉल्व करता है। तो इस तरह से हल्के हाथों से रगड़ना नहीं है, ज़ोर ज़ोर से आपने मसाज करना है। तो जितनी भी डेड स्किन होगी, सर्दियों में स्किन फट जाती है, डेड स्किन होकर के हमारे चेहरे पे जमी रहती है, तो उसे टाइम टू टाइम हमें हटाना पड़ता है। अगर आप नहीं हटाओगे तो न्यू सेल्स कैसे आएँगे? तो और देखने में भी बहुत ही बेकार फिर हमारी डल सी स्किन, पैचेस जैसे, मतलब कहीं से आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा अच्छी है लेकिन कहीं से बहुत ही ज़्यादा ड्राई, मतलब बेजान सी नज़र आती है। तो इस तरह से आपको टाइम टू टाइम स्क्रब करना चाहिए। मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि हफ्ते में एक बार ही स्क्रब करना चाहिए, बार बार अपनी स्किन को रगड़ने नहीं लगना चाहिए, ठीक है। स्क्रब कर लिया, ये देखिए जैसे ही आप अपने चेहरे को इस तरह से वाइप ऑफ करोगे आप देखोगे कि स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है और जो ब्लैक एंड वाइट की आपको प्रॉब्लम थी वो भी आपकी ख़त्म हो जाती है। तो अच्छी तरह से अपने चेहरे को हम साफ कर लेंगे। साफ कर लिया। अब इसके बाद चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। इसमें हम अपने चेहरे पे करेंगे फेशियल मसाज। मसाज करने के लिए पहले तो हम ले लेंगे एक चम्मच के करीब दही। मैंने छोटा चम्मच लिया हुआ है, छोटे चम्मच का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। एंड अब इसमें देखिए आप विटामिन ई का कैप्सूल ऐड कर सकते हैं। जिन लोगों की बहुत ही ज़्यादा dry skin है, पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा है, दाग धब्बे बहुत ज़्यादा है, तो उस समस्याओं के लिए ये बहुत ही कारगर चीज़ है।
इसकी जगह पे आप, क्योंकि ऑप्शन आप ढूंढते हो और बोलते हो कि भाई ये नहीं है तो क्या करें, तो मैं इसलिए आपको ढेर सारी ऑप्शंस यहाँ पे बता देती हूँ। ठीक है, तो ये है मेरे हाथ में बादाम ऑयल और स्वीट आलमंड ऑयल है, तो ये आप ले सकते हैं इसकी जगह पे, या फिर कोई भी विटामिन ई ऑयल जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप ले सकते हैं। तो लगभग चार पाँच बूंदे मैंने यहाँ पे बादाम ऑयल की ली हैं। बादाम ऑयल में विटामिन ई भरपूर मात्रा में होता है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होता है, ये आपकी स्किन को निखारने का काम करता है, जिद्दी से जिद्दी दाग धब्बे को लाइट करता है, डार्क सर्कल्स को रिमूव करता है, आपके लिए एक वरदान से कम नहीं है। तो जो भी है वो आप ले सकते हैं। एंड थर्ड जो चीज़ मैं इसमें ऐड करूँगी, मेरा फेवरेट शहद। सर्दियों के मौसम में शहद का यूज़ बहुत आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है अगर आप शहद यूज़ करते हैं तो। थोड़ा सा शहद हमने इसमें ऐड कर लिया और अब इसमें ऐड करूँगी कुछ बूंदे नींबू के रस की। नींबू आपकी स्किन को एक तो डीपली नरिश करेगा, हाइड्रेट करेगा और एक्सफोलिएट करेगा, जो भी आपकी पोर्स के अंदर से बहुत अच्छी तरह से सफाई करेगा। सारी चीज़ों को करेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स और आपकी क्रीम बन के रेडी हो चुकी है और इसे हम अपने चेहरे पे करेंगे मसाज। ये जो क्रीम है बहुत ही इफेक्टिव होने वाली है, ट्रस्ट मी। आप मतलब पाँच सात मिनट के लिए इसे चेहरे पे मसाज ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मसाज करने से हमारी स्किन जो है ना टाइट बनती है। तो इस तरह से जो भी फेशियल स्टेप्स आपको आते हैं वो आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। नहीं आते हैं तो कोई बात नहीं है, आप इस तरह से सर्कुलर मोशन में नीचे की तरफ को नहीं करना है, बस आप डायरेक्शन में करना है। आराम से आप हल्के हाथों से मसाज कर सकते हो। कुछ देर मसाज करेंगे, फिर इसे इसी तरह से छोड़ देंगे, इसे ऐसे ही लगा रहने देंगे और तब तक हम बना लेंगे फेस पैक। फेस पैक बनाने के लिए मैंने सेम यही बाउल लिया है। अगर आपकी थोड़ी सी क्रीम इसमें बच भी गई है तो भी दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, आपको इसी में अपना फेस पैक तैयार कर लेना है। फेस पैक बनाने के लिए देखिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ बेसन। आप बेसन की जगह पे मुल्तानी मिट्टी भी ले सकते हो, जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल होगा, आप चावल का आटा भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिया है बेसन और इसके बाद सेकंड जो चीज़ मैं इसमें ऐड करूँगी, देखिए इसमें आपको हनी ऐड करना है, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी क्रीम बच गई थी, इसमें ऑलरेडी हनी था, इसलिए मैं ऐड नहीं कर रही हूँ। आप ज़रूर ऐड कीजिएगा क्योंकि हनी के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं हमारी स्किन के लिए। ये हमारी स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज करता है, डीपली नरिश करता है, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ इसमें होती हैं। तो जिन लोगों को, जिनकी स्किन ढीली पड़ती जा रही है, सर्दियों के मौसम में ये कॉमन सी समस्या हो जाती है, चाहे एज आपकी कुछ भी हो, लेकिन ये समस्या देखने को मिलती है। तो आप हनी का, इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि आपको भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए। अच्छा, सेकंड इसमें मैं क्या ऐड कर रही हूँ, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी हल्दी। हल्दी अगर आपको देखिए पिंपल्स वगैरह हो जाते हैं तो उसके लिए भी बहुत ही बेस्ट चीज़ है। मैंने यहाँ पे ये अम्बा हल्दी का इस्तेमाल किया है। आप कस्तूरी हल्दी, अम्बा हल्दी या फिर आप जो आपके पास शुद्ध हल्दी है, घर की हल्दी है, उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो खाने वाली हल्दी होती है, जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं तो कई बार उनमें फ़ूड कलर एडिड रहता है। उस तरह की अगर आप मिलावटी चीज़ यूज़ करोगे तो मे बी आपको कुछ भी जैसे रैशेज़ हो सकते हैं, पिंपल्स निकल सकते हैं, तो वो चीज़ नहीं यूज़ करनी है। और हल्दी आपकी स्किन को निखारने का भी काम करती है, ग्लोइंग बनाती है आपके चेहरे को। और जो ये शुद्ध हल्दी की मैं बात कर रही हूँ तो ये आपके चेहरे को एकदम पीला पीला सा नहीं करती है, पीला पीला सा वो हल्दी करती है जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि फूड कलर उनमें एडिड रहते हैं। आपको तो पता ही है मार्केट में आजकल बिना मिलावट के तो कुछ बिकता ही नहीं है, तो वो चीज़ है। अगर आपके पास आपकी शुद्ध हल्दी है घर की तो आप वो ले सकते हो, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ आप इसमें और ऐड कर सकते हो, वो है ग्लिसरीन। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ग्लिसरीन में हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है और सर्दियों के मौसम में आप इसे यूज़ कीजिए, आपकी स्किन कभी नहीं फटेगी, हमेशा मक्खन की तरह मुलायम बनी रहेगी। थोड़ा सा मैं इसमें ये भी ऐड करूँगी, ठीक है जी। और बस इसके अलावा कुछ भी नहीं ऐड करूँगी। <laughs> मतलब आप ये बोल सकते हो कि सिर्फ तीन चीज़ों से आप ये फेस पैक तैयार कर सकते हो, बेसन, हल्दी और दही। इसके अलावा बहुत कुछ तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को अब मिक्स कर लेंगे और आपका फेस पैक हो गया है बन के रेडी। फेस पैक बन के रेडी हो चुका है। बस जो आपने मसाज क्रीम लगाई थी चेहरे पे उसी के ऊपर आपको लगा लेना है, इसे साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने चेहरे पे अच्छी तरह से फेस पैक को लगा लीजिए, फिर इसे सूखने के लिए छोड़ दीजिए। जब तक ये सूखता नहीं है तब तक हम इसे छोड़ देंगे। और फिर अपने चेहरे को आप नॉर्मल वाटर या फिर गुनगुने पानी से आप धो सकते हो, क्योंकि सर्दियाँ हो गई हैं हमारे इधर स्टार्ट, तो ठंडा पानी बहुत ही ठंडा लगता है। तो जैसे भी आपको सुटेबल लगे उस तरह से आप अपना चेहरा धो सकते हो। और बेसन आपके चेहरे से अनवांटेड हेयर को रिमूव करने का भी काम करता है, लेकिन उसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा। जैसे ही आपका ये फेस पैक पूरी तरह से सूख जाएगा तो पहले थोड़ा सा दबाव दे के रखना है, ऐसे ही घिसने नहीं लग जाना है। अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से हल्के हल्के से आपको ये फेस पैक अपना उतारते जाना है। तो थोड़े बहुत आपके जो फेस पे बाल होते हैं वो झड़ जाते हैं। रेगुलर जब आप यूज़ करते हो तो उनकी जड़ें कमज़ोर होती चली जाती हैं, और जब रेगुलर आप इस तरह से यूज़ करते रहोगे बेसन का फेस पैक तो एक टाइम में आपके फेस से सारे अनवांटेड हेयर रिमूव हो जाते हैं नेचुरली।
जैसे ही आप अपना फेस पैक रिमूव करते हो ना, आप देखोगे कि आपकी स्किन नेचुरली ग्लो करेगी। जो निखार आप अपनी स्किन पे देखना चाहते हो ना, डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा। ट्रस्ट मी, बहुत ही कमाल की ये रेमेडी है। और जब आप अपना चेहरा धो लोगे तो चेहरे को मॉइस्चराइज़ करना भी बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह के और भी अच्छे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, बाय बाय।